हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप लोग आशा करते हैं सब ठीक ठाक होंगे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक extension board के उपर extension board को दोस्तों कैसे भरा जाता है एक दम सही तरीके से इस वीडियो में आज हम जानने वाले हैं तो extension दोस्तों इसमें क्या है चार पिन ओडिया हुए आप इसमें अलगला connection भी कर सकते जैसे लैंप का हो गया या पिसी भी fanman का connection अगा तो उसको भी हम आज इसमें जानने वाले है ठीक है तो दोस्तों देख पा रहे होंगे आप लोग इसमें हमारी connection है किस तरीके से होगी यह वाला जो point है दोस्तों यह है हमारा indicator तो इंडिकेटर में हमको direct noodle और face दोनों दे देनी है एक में हमारा noodle आएगा और एक में हमारा phase आएगा तो direct line देनी है इसमें ताकि हमको पता चले कि हमारे board में line है या नहीं है ठीक है तो चलिए करते हैं इसकी wiring सबसे पहले इस चार पिन है चार पिन में हमारा लिखा हुआ है एक साइट में एन और एक साइट में लिखा हुआ है यानि कि नूटल और लाइन ठीक है तो हमको इस तरीके से कनेक्शन करना है कि दोनों वायरिंग जो है हमारी भरेंगे आपस में टच नहीं होनी चाहिए तो चलिए सबसे पहले आप थोल्डा साइव को हम छिल लेंगे को 2 अथि अभी क्या करने है दोस्तो यहाँ से हम इसको इंडिकेटर बिशवाशन के पास इसका इसकूre pat करेंगे इस तरीके से ठीक है अभी इस वायर को दोस्तों यहां से ऊपर गुमाएंगे हम विश इस तरीके से और जो इसमें जो नूटल लिखावा है इस वाला प्ते में इसके अंधर से हम् रोटेट करेंगे ठीक है तो चलिए तो देखे दोस्तों मैंने इस wire को यहां से पुरा इन करवा दिया है और अभी यह वाला wire है इसको थोड़ा सा यहां पर हम कट कर देंगे और फिर उसको आगे खीच करके इस्कुरू टाइट कर देंगे ठीक है तो चलिए देखे किस तरीके से हम इसको कट करेंगे यह वाला हिस्सा हम थोड़ा सा यहां पर कट करेंगे ताकि थोड़ा सा यह छिल जाए कुछ इस तरीके से ठीक है दोस्तों देखिए यहां तक पूरा सा थोड़ा सा हो गया अभी इसको थोड़ा सा हलका टाइट करने के बाद इसको इसको हम फिक्स कर देंगे तो चलिए हो गया यहां तक अभी इस वायर को सीधा चलिए दोस्तो यहां तक का काम हमारा कंप्लीट हो गया है अभी इस वायर को क्या करेंगे हम जो लास्ट वाला हमारा नूटल कनेक्शन बर्च गया है उसको हम इस तरीके से वायर अंदर डाल देंगे और पूरा इसको बाहर निकाल लेंगे कुछ इस परिके से चलिए दोस्तो हमने वायर इसके अंदर पूरा कंप्लीट कर दिया है और यहां से थोड़ा सा काट मार के इसको भी थोड़ा हम बढ़ा इसको भी हम पुरा इसको कर देंगे तो अब देख पा रहे होंगे दोस्तो हमारा जो नूटल का जो और अगो रहल कर देंगे तो अब देखे आयगुए फस्तमें हमने получ यह बाहर का इंदर का फालने व्वाला जो कनेक्शन है इंदर का इंदर डिए तो इंडिकेटर में हमको डिरेक्ट रखना है इसके लिए हमने यहां डिरेक्ट नूटल डाल दिया अभी यहां से फिर इस वाला नूटल में फिर यहां से उपर वाला नूटल फिर यहां से राइट वाला नूटल और जो लास्ट वाला नूटल है इसमें ठीक है तो नूटल कनेक्शन हमारा किस तरीके से होगा यह जो रेड वाला वायर हम फेस के लिए लेंगे तो सबसे पहले हम जाएंगे इंडिकेटर के ऊपर तो इंडिकेटर के लिए हम डिरेक्ट लाइन दे देंगे तो कि चलिए इसको थोड़ा सा कि वायर यहां से चील लेते हैं कि पूछ इस तरीके से और इसका नीचे से हमको इन करना है इस तरीके से जो हमारा नूटल कनेक्शन गया है उसके नीचे से हमको इसको डलना है और जो हमारा इंडिकेटर है उस पे हम डिरेक्ट कनेक्शन कर देंगे ठीक है डिरेक्ट कनेक्शन करने के बाद हम इसमें इसका दो स्क्रू है उसको पूरा कम्प्लीट टाइट कर देंगे चलिए हो गया यहां तक अभी इसको सीधा हम उपर इस तरीके से हम खीच देंगे ठीक है यहां तक का हमारा कम्प्लीट हो गया अभी जो आप देख पा रहे होंगे जो यह स्वीच है इसमें हमको किसमें फेस का कनेक्शन रखना है तो हम बोर्ड को इस तरह पल्टी मार के जो देखेंगे ओन किस तरफ होता है यह हमारा ओफ है उपर को हमारा ओफ हो जाएगा और यह लाइनिंग दिया हो है इसमें हमारा स्वीच ओन होता है तो जहां जिस तरफ हमारा ओन होता है यानिकि इस तरफ हमारा ओन होता है इसमें हमको main connection देना है main face wire ठीक है तो यहां से हम इस red wire जो wire है यहां से हम direct इस तरफ लेके जाएंगे और यहां से गुमा के हम सीधा यह वाला switch में direct नीचे लेक आएंगे नीचे वाला wire में हम direct connection कर देंगे और छोड़ देंगे wire को ठीक है तो यह जो हमारा red वाला wire हमारा indicator से गया है switch के नीचे से यहां से यहां हम दोनों switch को sort कर दिया है और यहां से नीचे से तीसरे नम्मर का जो on up switch है उसका main point में रख दिया ठीक है आप देख सकते है इसका बीच में कितना gap है maximum एक एक इंच का जो नूटल वाला wire है उसका और जो फेस वाला wire है उसके बीच में कम से कम आधा इंच का gap है ठीक है तो यह हमारी वैसे तो कुछ भी होने वाला नहीं है तो फिर भी हमने gap रखा हुआ ठीक है अभी बात आती है इसकी on-off switch के बाद जो connection होती है जैसे अगर हमको पंखे में एक line देना है या फिर light में एक देना है तो उसकी connection कैसे होगी ठीक है तो उसके आप पंखे का एक वायर दे करके एक वायर को आप नूटल कर सकते हो ठीक है तो यह हमारा पंखे का वायर कंप्लीट हो जाएगा इसी तरह के से आप दूसरा लोड कुछ भी अगर लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं अभी मेरे को इसमें स्विच अपना थ्री पिन टॉप में connection करने है तो मैं यहां से डायर्ट यह वाला जो हिस्सा है यहां से एक वायर का टुकड़ा यहां तक मैं फिक्स कर दूँगा ताकि यह स्विच अनॉप काम करेगा यहां पर ठीक है यहां से पावर इसमें जाएगा इसमें से लाइन ज देता हूं तो चलिए दोस्तो हमारा फेज का connection पूरा complete हो गया है आप देख पा रहे होंगे वीडियो में मैंने किस तरीके से connection किया हुआ है आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं ठीक है दोस्तों तो देख पा रहे होंगे यह हमारा main line यह वाला जो हिस्सा है यह यहां से जाके टोटल सुर्ट होके यहां पर इंडिकेटर में गया आप अब यहां से अगर हम इस switch को on करते हैं तो यह वाला plug में हमारा line चालू हो जाएगा उसके बाद हम इस switch को hack the in dost को अगर हम से डोस्तों तो इन दोना में हमाण चालू हो जाएगा क२ुकि इसका connection हमने एक में कर दिया है कि हमारे पास थीर ए और स acontec path इसके लिए तो इसके लिए मैंने दो पिन में और का collective कर दिया कि हैं आप भी इसी तरीके से कर सकते हैं है फोगी वायर हमारा आपसमें अठास नहीं आपसमें है पॉट को यहां से यहां से सates ग्रांड का सर्था फीड पर करो चुका है अगी आप देख पा रहे होंगे कि मैंने जए और वाएर है उसको दो कर दिए तो इसी तरीके सा दोस्तों आप भी छोट से करुद्स यह चेख करेंगे इसमें हमारा line बराबर आ रहा है या नहीं तो मैं इसलिए ले ले लगता हूँ multimeter और multimeter में अजय दिखाएंगे आपको कि इसमें line कहां कहां से कैसे का लमार दोने क् तो मैं इसमें निक्णर गर्दा है तो मैं इसमें । मैं देता ऑँ यानिकि 220 बोल्ट जो श्क्लाइब तो चलिए दोस्तों मैंने इस पावर सप्लाइग दे दिया है इस बोड में आप देख सकते हैं मेरे सारे भी होन है और इसमें इंडिकेटर हमारा चालो हो गया है याने कि फाला datब स्प्लाइब तो हम सबसे पहले टेस्टर इसमें देखेंगे इसमें जल रहा है कि नहीं हमारा कई गलत वायरिंग तो अगर सपोज अगर हमारा कुछ गलत वायरिंग होता है तो हमारा यह बटन आफ करने से भी इसमें लाइन हमको दिखाई देगा ठीक है तो कोई भी हमें यहां पर पावर तो यह हमारा प्रॉपर कनेक्शन हो गया है तो एक दम बराबर से हमारा गौल्ड काम कर रहे है तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको मुट्टीमेटर से भी दिखा देता हूं यह हमारा इसके लिए और प्लेते हैं और इसमें में अगर दोनों वायर को रखता हूं तो यह देखिए हमको 200 वोल्टेज पुरा मिलता है 210 जो भी मिलता है आपको कम्प्लिट मिल रहा है तो हमारा बोल्ट पुरा पुरी तरीके से कम्प्लिट हो गया है तो आशा करता हूं कि आप लोगों को मेरी वीडियो जरूर पसंद आए होगी दोस्तों और वीडियो से अग कि बुरियमे तब तके लिए दानिवार नमस्कार